आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे अ, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स के बारे में that will that will be very useful for textile GATE examination. तो हम लोग शुरू करते हैं right from revision kind of view. हम लोग ऑलरेडी बहुत सारी क्लासेस में इस तरीके की चीज़ें पढ़ चुके हैं और अ, आज भी हम लोग quick revision kind of thing को देखेंगे, उससे चीज़ें जो है ज़्यादा क्लियर हो जाएँगी। तो जस्ट मैं शुरू करता हूँ। तो जैसे कि अगर आप पहला क्वेश्चन लिखोगे तो the first question says that this is of textile testing part of thing. तो टेक्सटाइल टेस्टिंग में ये हम लोग देखेंगे। हाँ, so you just write the question. It says that it is a previous year GATE question जो कि आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है। तो इसमें जैसे कि पूछते क्या है, कुछ कुछ क्वेश्चंस आपके जो आ रहे होते हैं टेस्टिंग में, अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो वो पूछते हैं मैच्योरिटी रेशियो के बारे में, और भी काफ़ी तरीके के क्वेश्चंस जो गेट में पूछे जाते हैं। मेजॉरिटी जो क्वेश्चंस आते हैं आपके इसमें एक ड्रेप वाला क्वेश्चन आता है। You just write one question जो कि एक ड्रेप में दिया जा रहा है। The projected area of a drape of the projected area of a drape of 30 centimetre dia fabric specimen placed on 20 centimeter diameter placed on 20 centimeter diameter support plate of tester is 302 centimeter square. ये आपको एरिया दिया हुआ है। क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि जो आपका जो प्रोजेक्टेड एरिया ऑफ ड्रेप है ऑफ 30 सेंटीमीटर डाया, डायामीटर जो दिया है 30 सेंटीमीटर का है, उसको रखा किसमें गया है? 20 सेंटीमीटर डायमीटर सपोर्ट में रखा गया है। 30 सेंटीमीटर का डायमीटर फैब्रिक स्पेसिमेन का दिया है, उसको 20 सेंटीमीटर में रखा गया है। तो फाइनल ड्रेप कोफिशिएंट पूछ रहा है आपसे। अब आपसे ड्रेप कोफिशिएंट पूछ रहा है, तो आप ड्रेप कोफिशिएंट किस तरीके से निकालते हैं? Projected area of drape upon जो एक्चुअल एरिया हो रहा होता है उससे हम लोग निकाल रहे होते हैं। तो अगर आप एक्चुअल एरिया की बात करोगे, इतना इसका जो एरिया होता है ये वाले एरिया की बात कर रहे होते हैं। जैसे ये 30 सेंटीमीटर का, ये 20 सेंटीमीटर है और ये पूरा 30 सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर की डाया है पूरा, तो 30 सेंटीमीटर तो ये हो गया और ये हो गया 20 सेंटीमीटर। तो अगर आप रेडियस की बात करोगे तो रेडियस देखो आप कितना हो जाएगा।
ये हो जाएगा, कितना था आपका 20 था तो ये 10 हो जाएगा रेडियस और ये हो जाएगा 15। तो हम लोग को ये वाला एरिया निकालना होता है, ये एरिया, ये एक्चुअल एरिया की बात कर रहे हैं। तो प्रोजेक्टेड एरिया ऑफ ड्रेप आपको दिया है 302 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, और आप एक्चुअल एरिया कैसे निकालोगे, बड़े वाले का एरिया माइनस छोटे वाले का एरिया। अगर आप इस तरह से कैलकुलेट करोगे तो आप निकाल पाओगे। तो ये जो बड़े वाले का एरिया क्या हो जाएगा, पाई इंटू आर कितना है 15, 30 डाया है तो ये हो जाएगा इसका, और अंदर वाले का कितना हो जाएगा पाई इंटू 10 का स्क्वायर, ये हो जाएगा। तो अब आप इसको जो माइनस कर दोगे तो वो निकल करके आ जाएगा pi into two twenty five pi minus hundred pi. अगर आप इसको देखोगे तो three hundred two upon one two five pi हो जाएगा। जब आप three hundred two upon one two five pi करोगे तो ये जो आंसर निकल के आएगा, टू डेसिमल प्लेस में पूछ रहा है तो 0.77 आ जाएगा। This is the right answer that you have to answer. I think ये चीज समझ में आई होगी, ये चीज बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है from your GATE point of view. तो इसी में, इसी में कुछ चीजें आगे हम लोग डिस्कस करते हैं, तो उसी में हम लोग थोड़ा सा आगे इसमें चीजों को देख रहे होंगे कि किस तरीके से चीजें पूछी जाती हैं और भी क्या-क्या चीजें आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं गेट के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उसी में देखिए, just write the next question that it says as, हाँ, इसमें स्पान लेंथ वाला क्वेश्चन आता है, यूनिफॉर्मिटी रेशियो वाला एक क्वेश्चन जो आ रहा होता है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे 50% स्पान लेंथ दी होगी आपको, 2.5% स्पान लेंथ दी जाएगी, तो वो वाले क्वेश्चंस भी आपके पेपर में काफी ज्यादा आ रहे होते हैं। एक आपको मास निकालने वाला क्वेश्चन आता है जिसमें आप कैसे निकालते हो मास को, अ, जैसे एक क्वेश्चन ये आपका गेट में आया था अभी रिसेंटली आया हुआ था, तो उसमें कैसा आपको दिया था, आपको मास निकालना है, 2018 में था आई गेस सो। सो उसमें आपको मास निकालना होता था इन ग्राम्स, और आपको फ्रीक्वेंसी दी जाएगी, लेमडा दिया जाएगा, और क्या आपको वेट दिया जाएगा, कितना वेट है, आपको डेनियर निकालना होगा। तो डेनियर निकालने के लिए आपको जब भी डेनियर निकालना होता है, आप ये बात समझ लेना, डेनियर जो होता है ना, weight in grams, weight in Grams per 9000 metre length. Metre को सेंटीमीटर में करना है तो 9 इंटू टेन की पावर 5 सेंटीमीटर हो जाएगा। फॉर्मूला आप ये याद रखोगे, जब भी आपको मास निकालना होगा, मास एम जो है वो ग्राम में जब भी निकालोगे तो W G upon lambda square F square into nine ten की पावर फाइव, ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। आप इस तरह से इसको कैलकुलेट करोगे तो ये वाला क्वेश्चंस जो है आप इस टाइप से इसको कर रहे होते हो, इस तरह से हम लोग इसकी कैलकुलेशंस करते हैं, तो उससे जो है चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में हो जाती हैं और इस तरह से ही हम कैलकुलेट करते हैं। एक जो आपको टेस्टिंग में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके क्वेश्चंस जो पूछता है वो आपके कॉम्ब सॉल्टर डायग्राम भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है। अगर आप कॉम्ब सॉल्टर डायग्राम की बात करोगे, comb Salter diagram, comb Salter diagram, इसमें जो है दो तीन टर्म आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक डिस्पर्जन परसेंटेज होता है, वो आप इसमें कैलकुलेशन करोगे, dispersion percentage, upper half mean length, mean length क्या होती है, इसी में लोअर क्वार्टाइल होता है, lower quartile, upper quartile, that I have discussed already, upper quartile. तो इसमें ये दो चीज़ें जो है वो ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, जो समझना कैसे है। Comb Salter diagram nothing but इस तरीके से है, मीन लेंथ में आप बात करते हो तो किसका एवरेज जो बात करते हैं वही आप मीन लेंथ में उस तरह से कैलकुलेशन करते हो। एक जो क्वेश्चन आता है जैसे आपका सीवी परसेंटेज का पूछा जाता है क्वेश्चन, सीवी परसेंटेज आपको सिंगल यार्न का दिया है, आपको थ्री प्लाई यार्न का सीवी परसेंटेज निकालना है अगर मान लो, तो सीवी परसेंटेज क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन की बात करते हैं, मतलब कितना ज़्यादा वेरिएशन है। तो अगर आपको थ्री प्लाई है मतलब तीन टाइम्स की डबलिंग हो रही है, थ्री, थ्री प्लाइंग हो रही है, तो CV of a single yarn upon root of doubling जो बात करते हैं, तो थ्री प्लाई है तो CV of single yarn upon under root three, इस तरह से हम लोग इसकी कैलकुलेशन करते हैं। तो CV percentage of three ply yarn जो हो जाएगा, CV of single yarn upon under root three, इस तरह से आप इसको देख रहे होगे।